अस्कूल हो या गोलेज या कोई जॉब की तैयारी डॉब करना कोन नहीं चाता लेकिन जब बाद पढ़ाई की आती है तो तुम्हारी वही पुरानी समस्य सामने आ जाती है क्या करें पढ़ाई में मन ही नहीं लगता क्यों नहीं लगता मन कभी खुच से यह पुछा है जब सपने तुम्हारे हैं तुने पूरा करने की जिम्मेदारी भी तुम्हारी ही है इक जाओ में सपनों में तुम चाहते हो तो तुम्हारे बदले कोई दुश्रा पढ़ाई क्यों करेगा करना तो तुम्हारे अच्छे माक सी आंगे का रास्ता तैय करेंगा अभी वक्त है जाग जाओ वारने जीवन के दोने तुम कहीं पीछे छूट जाओगे और तुम्हारे सपनों की जगा कोई और दूस्तर खड़ा हो तुम्हारे पढ़ाई में मन नहीं लगने का सबसे बड़ा कारण तुम्हारा ये मोबाइल फोन है तुम्हारे अपने मन को इसका गुलाम बना दिया है तुम चाहकर भी इससे बाहर नहीं निकल पाद है तुम्हारे दिन के सुभात मोबाइल से होती है और आपने मोबाइल पर ही जाकर खत्म होती है जोना गुर्मनेट सोच कर देना आज जो तुम ने पूरे दिन गें वाट्साप फेस्बूप और अल्टों के वीडियोस देखने हम अपने सुभाई बरबाद किया इन से तुम्हारे जолет में क्या बदला हूआ है ये सिर्ग तुम्हारे दूपल के खुश्यां दे सकते हैं लेकिन तुम्हारी लैप मैं बदल सकते है तुम्हें अपनी लैप खुर बदलनी होगी अगर मबाइल कई उच्च करने तो अपना प्रहाई के लिए करो अधुन चीजियों के लिए करूँ जो तुम्हारे सपनों के करीब ले जाए एक बात हमें से याद रखना है ये दुनिया से रिप्रिजान्ट दिखती है जिस दिन तुम लो जाओगे तो तुम पे हसनो वालों की कमी नहीं होगे और ये दुनिया से तुम्हारा मजग नहीं बनाईगा तुम्हारे साथ तुम्हारे मात अप्रिदा का भी मजग बनाई जाएगा तो अब दैतुम्हें करने आपने मात अप्रिदा का मजग बनाना है या उनके लिए कुछ करके दिखाना है अब इसमया जाग जाओ और लग जाओ पढ़ाई में और तब तब नहीं रुको जब तक तुम्हारी मंजिल तुम्हें नहीं मिल जाती है आज सही पढ़ाई को डामे छोड़ दो और छोड़ दो या कहना कि तुम्हारा मन पढ़ाई में नहीं लगती तुम्हारी समस्य या है कि तुम पढ़ाई को ही अपना गोल समझते हैं लेकिन सस्तु या है कि ये पढ़ाई तुम्हारा गोल नहीं बलकि तुम्हारी गोल पर पहुंचने का रास्ता है जिस दिन तुम्हें अपना रास्ता सही तरीके से पार करने है उस दिन तुम्हारी मंजिल तुम्हें मिल जाएगी और उसके बाद तुम्हें पढाई करने के लिए कोई नहीं काएगा लेकिन अभी तो तुम्हें पढाई करने होगी उस मंजिल को पाने के लिए जो तुम्हारा सपना है तो मिलते आगले वीडियो में तब तक के लिए believe yourself and best of luck